हेलो दोस्तों मेरा नाम है परागपावल वेलकम बैक मेरे नहीं वीडियो में और आज हम बात करने वाले हैं अनलिसिस्ट आप दे टू स्पान कंटिनियूस बीम बाइस लोब डिफलेक्शन मेथड माना कि यह बीम जो यहां पर जो आपको डियाग्राम जिख रही है यह वह स यह बीम आपको निकाल के दिखाने वाला हूं वह कि विद्धा अपड़ प्लोप डिफलेक्शन में तर ठीक है तो सबसे पहले मैं यहां पर स्टेप आपको कल्कुलिशन बता हूंगा ठीक है तो हमारी जो स्टेप नंबर वन है ओके हमारी स्टेप नंबर वन है इस अल इंड मुमेंट्स ठीक है तो सबसे पहले हम स्टेप नंबर वन में क्या निकालते है फिक्सेंड मुमेंट्स मतलब देखो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हो इस डाइग्राम में आपको A B और B से यह दो स्पैन आपको दिख रहे है इसलिए मैंने आपर 2 स्पैन लिखा ह है तो आप इसमें देख सकते हो यह जो 40 किलो नूटन का जो लोड है यह A B स्पैन में सेंटर में लगा है इसलिए आपको इस पैन मतलब A B के उपर एक यह आपको रोटेशन मिलेगा जो की रहेगा आपका निगेटिव और B A के उपर जो हो रहे है मतलब A B के उपर आपका निगेटिव आएगा और बी एके उपर आएगा क्या पॉजिटिव बेंडिक ठीक है तो फिक्सेंड मुमेंट हम निगेटिव हमारा सबसे पढ़े मैं यहाँ पर निकलेगा क्योंकि इस तरीके संसे जाएगा इंटीक्लोंक्वराइस और इधर जो जाएगा वो इस तरीके से जाएगा तो जा के दोणों क्या हम जाएगी aciौ terrorist इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है तो इस लिए सबसे पहले में यहां पर निकाल लूगा और साथ मुझे के निकाल ला है तो यहां पर जैसे कि मैंने आपको बताया एंवी और बीए सिमिलरली में बी-सी और सीबी का भी निकाल लेता हूं जैसे कि वहाँ पर यहां पर यहां पर यहां पर फिक्स है यहां पर आपको फर्मुला आता है माइनस विकोज एंटी क्लॉक्वाइज है एवी ओके तो एवी के उपर रहेंगा माइनस डवल्यू इंटू एल बाई एड ओके तो डवल्यू इस नतिंग बाट हो मुच्वाइज इस यह माइनस ऑप 40 इंटू लेंग 2 प्लस 2 यह होगे आपकी 4 डिवाइड बाई तो आपको फिक्सेंट मुमेंट मिला तो अगर यह माइनस 20 है तो यह किता रहेगा प्लस 20 किलो नूटर्न इंटू मिल्डर ओके नॉप अभी उसके बाद में निकालूंगा फिक्स बेंडिंग मुमेंट ओर बी-सी अभी मैं पहले बीची की डाग्रां में पे रोकर लेता हूं तो यह रहा हमारा बी-सी ओके यह रहा मेरा रोलर सपोर्ट यहाँ पे यह रहा मेरा फिक्स सपोर्ट उब उसके उपर यह मेरा है uniformly distributed load UDL ओके जिसका loading वैरी है 20 किलो नूटर्ट यहाप मैं दे देता हूं यह है 20 किलो नूटर्ट और इसका जो लेंथ है वो टोटल लेंथ है 6 मीटर ओके इस वाट बी सी तो मुझे यहाँ पर क्या क्या निकालना है मुझे निकालना है मुमेंट which is fixed about BC and moving which is fix about cb ुचमढना मुझे क्या निकालना है तो वो किस तरीके से रहेंहे है आपको पहले बात देता सुच बी सी के उपर जो आपका मूमेंट आ उइगा है वो किस तरीके से करना पड़ेगा divided by 12 ओके और यहां पर कैसे रहेगा प्लस WL स्क्वेर बाइ 12 तो यहां पर में भर दूंगा W मतलब किता है माइनस 20 इन्टी इन्टी इन्टु यह आपका 6 मिटर का उसका स्क्वेर कर देंगे इन्टु इवाइड बय इन्टु इन्टु मिटर ओके तो अभी आपके पास फिस्ट मेंट अबट आप एपक्समेंट और बीए फिक्समेंट भी एन चबी नाम में रखा किज़िए कि अगर यह बीम है माननलो इदर आपका फिक सपोर्ट है but compare look at hotel एपकरेंड ऌपके हमेशा क्या गएगा और आपके राइट रैट साइड में हमेशा क्या पॉजिटिव आएगा ये पॉजिटिव आएगा और ये करना तो उसकी साफसे हंको क्या करना है तो मैंने उसी यह साब से निकाला है ओके नव अभी हमारे स्टेप नमबर वड़ी कि आपको से निकाल लिया नाए अभी हमारे जो सेकंड सेप है जो हमें निकालने के लिए डिफ्लेक्श्यं deflection equation जो कि में स्टेप है तो यहाँ पर लिख देता हूं में स्टेप नमबर टू बैगरांड नॉइस के लिए हम रेली वेरी स्टरी बट येस गाइज यू निद तो जस्ट सब्सक्राइब मैं चानल ओके नेम इस पराग पाल और जित्ता चानल उस मेरे मीडियर को शेयर कीज़े ताकि अच्छा चाहे लोगों को मेरी हेल्प खो सके तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और मेरा अंडूर्ड आप प्लीज डाउनलोड कीज़ेगा यूटूब प्ले स्टोर से आपको बो deflection equation equation बोगे मुझे किसके लिए निकालना पादेगा मुमेंट अबॉट गश्चन तो कि तरीक से रहता है तो यह जो हम निकालेंगे मोमेंट फॉर यहाँ पर मैं इक्वेशन बनाओ का सबसे पहले में इक्वेशन आपको बता हूं किस तरीक से रहता है वहाता है ट्वाइस EI by L इन्टू ट्वाइस ओफ थीटा A, 2 थीटा A को क्यों लगा क्योंकि हम A, B का निकार रहे A, B का निकार रहे, इसलिए A 2 थीटा A को लगाया, प्लस थीटा B, माइनस थ्राइस देल्टा by L, माइनस ओफ ओके, जो भी आपका मतलब प्लस ही करता है, चलो प्लस फिक्स्ट मुमेंट फिक्स्ट अबॉर्ट A, B ठीक है, जो भी हमारा आया था तो हमारा फार्मॉला का वैल्यू है कैसे हैंगी, मुमेंट A, B is equals to twice EI by 4, क्योंकि 4 हमारी क्या है ये लेंध है पूरी, A, B का 4 है इन्टो twice of theta A plus theta B, now delta for everything is 0 in this numerical, तो ये हो जाएगा 0, ओके, माइनस अभी हमारा मुमेंट fix support A, B जो था हो, माइनस 20 था, तो हम यह आपर लिख देंगे माइनस 20, ओके, नओ अभी देखो, क्या होता है, जबी भी आप के beam को fix support रहता है, तो उसका theta जो होता है वो 0 जाता है, अभी मेरा ये A, B है, ठीक है, तो मेरा theta क्योंकि यह इस तरीके से deflection देगा मतलब, अच्छे तरीके से अगर में theta ये 0 की होता है, अगर बता हूँ आपको, तो उसका diagrammatical यहां से आएसा रहेगा, मानलों यह आपका fix support है, ओके यह आपका है ठीक है, तो इसका जो deflection रहेगा, यहां से ऐसे आएगा, ओके तो इसलिए यह यहां पे जो theta है हो हो हम लेते 0, theta equals to 0 लेंगे, ठीक है तो इसको मीटा जेता हो ओके, तो यह आएगा, equation आपका रहेगा, moment a b equals to twice, मतलब 0.5 e i, 2 by 4 is 0.5, okay, theta b, okay, minus of 20, so इसको हम solve करेगा, तो इसका main आएगा, 0.5 e i, theta b, okay, minus of 20, okay, तो यह हमें मिल गया, moment a b का equation, जो कि हमें final में use करना है, okay, now अभी मैं निकालूंगा, moment of b a का equation, moment b a का equation, moment b a का equation में क्या चल्दिस रहेंगे, देखो, equation लिखता हो में direct, twice e i by 4 into, theta a लगेंगे का 2, नहीं, plus twice of theta b minus 0, क्योंकि इसका तो यह पूरी 0 रहाप है, plus 20, right, अभी मैं इसको solve करूंगा तो एक रहेंगा, देखो, यह आएगा, 0.5, okay, okay, देखो, भी 0.5, यह फिर एसे solve करते हैं इसको, अलग तरीकिस है, जैसे कि, देखो, 2 e i by 4, okay, into twice of theta b, okay, plus 20, right, तो यह जो है हमारा, यहाँ पर, आप देख सकते हो, ठीक है, तो यह हमारा equation बनेगा, wait, मारा equation यहाँ पर इस तरीके से कुछ बनेगा, जो रहेगा, आपका, यह 2 to 4 होयाँ, मतलब e i theta b plus 20, okay, तो यह आपका बन्जाए का equation, क्योंकि यह आपे theta यह आपका 0, equation will be e i theta b plus 20, m of b a, right, तो यह अभी मैं यहाँ आपे बोल देता, this is your first equation, this is your second equation, Now, अभी मैं third equation ही का लूँगा, okay, जो की रहेगा आपका, m moment fixed slope deflection equation for moment of bc, okay, तो वो कैसा रहेगा, देखो, उसमें भी same रहेगा, हाँ, अभी आपको इक चीज़ ध्यान में रखना है, bc का जब मैं निकार हो तो आपके moment जो दिया है, i जो दिया है, वो 2i दिया है, यहापे one single था, इसलिए मैंने कुछ लिया नहीं, यहापे 2i है, तो हमें वो आपके change करना पड़ेगा, तो हमारा equation क्या देखो, यहापे value है, ठीक है, i की value हमें यहापे टालना पड़ेगा, 2i है, तो हमें यहापे बोलेंगे, in the bracket is, 2i divided by l, l की value हमारे किते है, यहापे 6, तो यह हो गया 6 into, अभी हमारा theta b जो है, वो हमारा वैसा का वैसा ही रहेगा, उसमें कुछ changes नहीं होंगे, क्योंकि, वो hinge roller support के minus 0, okay, और यह जो value है, ठीक है, यह जो मेरी moment fixed about bc जो आया था, मेरा, वो आया था, minus of 60, तो यहापे लिख तूना तो मेरा जो answer रहेगा, वो answer आता है, 4 by 3, okay, e i, theta of b, minus of 60, okay, मतलब 4 by 6, ठीक है, 4 by 6, फिर 2, 2 से cancel हो जाता है, okay, theta b, यहागा तुमारा answer, तो moment about bc, is nothing but equals to third your equation, नहीं fourth equation मेरा निकलेगा, moment of c भी निकलेगा, तो उसमें क्या रहेगा, आपका, simple रहेगा, 2e, 2i by 6, into, क्या रहेगा, twice of theta c, okay, plus theta b, minus 0, plus 60, तो इसको solve करने बाद मेरे को क्या मिलेगा, देखो, theta c तो 0 हो जाएगा, मतलब यह मिलेगा, आपको, 2 by 3, okay, 2 by 3, e i, theta b, plus 60, okay, तो यह हो जाएगा, आपका fourth equation, moment about c, b, तो चलो, एक बार फिर से बता जेता हमें, रहेगा, मैंने इसी formula लिखा, अजर वहाँ पे फिक्स है, तो आपको, particular angle theta को, क्या रहेगा, 0 करना है, उसको solve करना, तो ma का equation मिला आपको, 0.5 e i, theta b, minus 20, m of ba का मिला, e i, theta b, plus 20, okay, उसके बाद, जो है, m of bc का मिला, आपको, 4 by 3, e i, theta b, minus 60, और यह मिला, 2 by 3, e i, theta b, plus 60, okay, तो देखो, अभी यह आपको, मिले चार equation, तो इन चार equation का मैं, ending में उसका करना, ताकि, moment निकालने के लिए, okay, अभी मैं जाओंगा, आपने step number 3 की तरफ, step number 3 की तरफ, जाओंगा, जिसमें मैं निकालने का, joint equilibrium equation, equation, joint equilibrium equation मतलब होता है, देखो, यहाँ पर दो joint है, एक b पे है, मतलब यहाँ पर एक b joint है, तो यहाँ पर इस point पर दो span joint हो रहे, ओके, तो कैसे बनेगा, moment along b a plus moment along b c, ठीके, तो यह equation आपका है, इस तरीके से बनेगा, आपके लिख दता हो आपके, अभी हम यहाँ पर, sorry, background वाज के लिए, I am really very sorry, तो यहाँ पर में लिखता हो, considering, considering the joint b, okay, we get equilibrium equation as, moment of b a plus moment of, okay, sorry, this m m is different, so, moment of b a and b c equals to 0, equilibrium means, it's worse to 0, मतलग, यह आपका span है, इधर fix है, इधर fix है, यहाँ पर एक roller support है, यह a, यह b और यह c, तो यह, एक joint, दो span को joint कर रही है, इसलिए, b a plus b c, 1 plus to 0, okay, तो अभी हम क्या करेंगे, moment of b a और moment of b c के जो हमने निकाले, ठीक है, moment of b a, okay, और moment of b c, यह दोने equation को हम यहाँ पर क्या करेंगे, addition करेंगे, okay, तो कैसे करेंगे, देखो, यह सबसे पहले यहाँ पर, wait a minute, थोड़ा अटार करने दो, okay, तो यह कैसे होगा, देखो, सबसे पहले moment b a यहाँ पर लेके आएंगे, मतलब यह हो जाएंगा, e i, okay, e i theta b plus 20, okay, plus 4 by 3, e i theta b, okay, minus of 60 is equals to 0, मतलब यह, m of b a क्या आपका, 0.5, okay, sorry, b a है, e i theta b plus 20, तो e i theta b plus 20, m of bc क्या आपका, यह है आपका, 4 by 3 e i theta b minus 60, e i, 4 by 3 e i theta b minus 60, तो यह आपको मिल गया equation, okay, देखो, अभी हमको इसको solve करना, हमें e i by theta b की value निकालने, तो कैसा हमगा देखो, e i by theta b plus 4 by 3 e i by theta b, तो 4 by 3 plus 4 by 3, एक देखो, 4 by 3 plus 1 e i theta b, right, तो यह कितना हो जाएगा, यह इस तरीके से, 60 में से 20 के हैं, तो यह 40 इदर कर लेंगे, तो यह इसका value आती है, 4 by 3, 1 minute, 4 by 3, okay, plus 1, तो यह हमें मिलता है 7 by 3, तो यह हो जाएगा, आपका, 7 by 3, e i theta b equals to 40, तो e i theta b is equals to 40 multiply by 3 by 7, तो e i theta b की value जो आपको मिलती है, वो मिलती है, 17.10143, तो यह मिल गया आपको e i theta b की value, ओके, अभी हम इस value का use करके, हर जो moment की equation हमने निकाल है, moment a b, moment b, moment b a, moment b c, moment c b, उसमें put करेंगा, और हमको moment मिल जाएगा, तो सबसे पहले हम start करेंगे, okay, so यहाँ पर बोलता हूं है, substitute the value of e i theta b in moment equation, okay, so moment of a b, जो मेरा था, उसकी जो equation था, वो आपको बता देता हूं, वो था 0.5 e i theta b minus 20, तो इसमें अगर मैं e i theta b की value put कर देता हूं, तो मेरा value कर रहेगा, देखो, 0.5 into 17.143 minus 20, तो इसका answer निकलता है, minus 11.2428, 428 kN into meter, मतलब मुझे moment a b मिल गया, minus 11.428, उसके बाद, moment of b a b में same निकला हूंगा, जो आपका equation है, equation था आउसका, e i theta b, e i theta b, okay, plus 20, so is equals to, यह आएगा आपका 17.143 plus 20, तो यह value मिल गया आपको 37.143 kN into meter, बाद में, moment of b c is equals to, आपका equation था, 4 by 3 e i theta b, okay, minus of 60 is equals to 4 by 3, 17.143 minus of 60, तो यह आपको मिलेगा, minus 37.143, तो अभी आपर देख सकते हो, यह दोनों पॉइंट क्या होगे, positive negative, it is getting neutral, okay, joints पे, यह क्या होगे, neutral होगे, same हा रहा है उनका, तो नोंगे, magic negative आ रहे, positive आ रहे, negative positive is equals to 0, तो यह आपर joint पे आपका 0 moment आ रहे, okay, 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 मतलब दो मुका मिला के 0 हो जा रहे, okay, neutral हो जा रहे, okay, मतलब moment cancellation बोल सकते है उसको, okay, बादे मुवमेंट का, cb जो आ रहा है, cb का equation था आपका, 2 by 3 e i theta v plus 60, okay, is equals to, यह आएगा आपका, 2 by 3 into 17.143 plus 60 is equals to 71.429, okay, kilonewton into meter, okay, तो यह भी kilonewton into meter ही रहेगा, ठीक, तो यह आपके होगे, चार main moment जो आपको चिरिये थे, तो यह आपका था beam, okay, इधर था आपका एक fix support, इधर था आपका एक roller support, okay, इधर था आपका एक fix support, तो मुमेंट आप a, b के उपर आया आपका, minus 11.428, okay, b, यह जो b point है, okay, a, b, c, b point के उपर आया, positive 37.143 और यहां से आया, negative minus 37.142, 423, इसका मेनी क्या हो क्या है, यह, और आप जबी भी solve करेंगे, तो आपको joint के उपर, same neutral आना चाहिए, मतलब दोनों मुमेंट आपके neutral होना चाहिए, और इधर क्या है आपका, फिर से, यह है आपका positive 71.429, तो इसका मिनिंग इस तरीके से, यह जो joint के उपर, जो मैंने यहां पर निकाल आई, यहां पर जो मुझे value मिली है, दोनों मुमेंट की, वो neutral हमेशा मिलनी चाहिए, तो भी जाके आपका answer correct रहता, मतलब आपका joint के उपर आपकी जो value है आपको neutral मिलनी चाहिए, इधर कुछ भी मिले, उससे फरक नहीं पड़ता, इधर जो मिलनी है वो neutral आने चाहिए, positive जित्तियारी उत्ति ही negative आने चाहिए joint के उपर, तो भी हम मुमेंट मिल गए, अभी हम निकालेंगे R A, अभी मैं R A निकालूंगा, R B निकालूंगा, R B 2 निकालूंगा, अब यह R A मतलब क्या होता है, जो R A reaction है, मतलब देखो मान लो, कि यह आपका B में, ठीक है, यह आपका रहेगा R A, और यह रहेगा आपका R B 1, इसके उपर यहाँ पर किता, 40 kN का अपना लोट था, इधर एक मुमेंट है अपने पास, इधर एक मुमेंट है, इधर का मुमेंट है, माइनस 11.424, और इधर का है 37.143, ठीक है तो अभी मैं R A निकालूंगा, मुझा R A निकालना है, तो R A एक पस्टू क्या हो जाएगा, R A एक पस्टू 11.424, चलो इसको मैं positive consider करता हूँ, इस point मैं positive consider करता हूँ, प्लस मतलब मैं मुमेंट का पे ले रहा हूँ, यहाँ पे ले रहा हूँ, इसलिए, तो चलो मैं anti clock wise को मैं positive लिया, ठीक है, बाद मैं, बाद मैं जो यह है, ठीक है, 40 into 2, यह इता 4 distance सा पुरा, यह 2 है, और यहाँ से इता 2 है, ठीक है, तो 11.424, प्लस 40 into 2, माइनस, क्योंकि यह पूरा यह जा रहा है, तो माइनस, clockwise जा रहा है, इसलिए मैं इसको anti clockwise लेता हूँ, 372 divided by 4, ok, ok, तो यह इस तरीके से मैंने इसको किया solve, R A को, ठीक है, तो R A अभी हमें मिला है, तो यह किस तरीक इस तरह आएगा, इक पास तो आएगा आपका है, 13.571 kN ok, now, मैं अभी इसको दूसर तरीके से solve करता हूँ, 1.571 हमें मिला ok, now, अभी उसके बात मैं निकलूँगा, निकलूँगा, R B 1 यह R B 1 मुझे निकलना है, तो R B 1 निकलने के लिए मैं क्या करूँगा, R B 1 equals to, यह निकलने के लिए 40 आपका लोड है, minus 13 point, जो आपका लोडिंग है 571 equals to यह मुझे मिल जाएगा, 26.429 kN R B 1 निकलना है, तो R A की वालूइ इसमें से minus कर जाएगा, तो मुझे R B 1 मिल जाएगा, ठीक है? यह मिल गया, now, अभी मुझे निकलना है, R B 2 और R C तो उसके लिए मैं फिर से यहाँ पर जाऊंगा एक beam बनाऊंगा यहाँ पर ठीक है? आपके, क्योंकि support reaction जाएगा R B 1, sorry R B 2 रहेगा है अपना यह R B 2 रहेगा और यह R C रहेगा, ओके तो यहाँ पर जैसे कि मुझे यहाँ पर uniformly distributed load है, ओके UDL है यहाँ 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 था यह था मेरा 20 kN per meter का ओके, यहाँ पर positive reaction है positive moment है यहाँ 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 आपका 37.143 okay, minus okay और इसके बाद यह 71.424 okay तो अभी मुझे R B 1 और R C निकाला है, तो पैसे निकले लेगा R B 2, R B 2 equals 2 फिर से वही करेंगे 20 into अभी देको यह UDL है 20 into यह पुरा 6 थेस का length ठीक है तो 20 into जो 20, इसको point load में convert करने के लिए 6 into 3 करना पड़ेगा 20 into 6 into 3 plus 37.143 minus of 71.424 so divided by अपकी length यह आता है आपका 54.286 किलो न्यूटर्स बिल गया है अभी RC निकले तो RC equals to क्या रहेगा R B 2 यह पिर ऐसा कर लेते हैं मिला मुझे 65.714 किलो न्यूटर्स मुझे R C reaction मिली मुझे R B 1 reaction मिली मुझे R A reaction अभी मैंने reaction क्यों निकाला कि मुझे share post draw करना था तो अभी मैं क्या करूंगा share post R B R A R B 1 R B 2 R C का यूज़ करके मैं क्या निकलना share post की डाग्राम निकल हुआ तो सबसे पहले मैं यहां पे अपना पहले beam बनाऊंगा ओके तो यह हो गया मेरा main beam जो मुझे solve करना था ओके wait ठीक है तो यह हो गया मेरा main beam जिसमें अभी मैं यहां पे थोड़ा line create कर लेता हूँ ताकि मुझे proper तरीके से ड्रॉ करने में मिल जाए ओके तो शेर पोस के लिए मैं क्या करूंगा यही इसको इसको नीचे ले लेते proper तरीके से ओके ताकि दोना bending moment शेर पो दोना निकल जाए ठीक है तो यहां पे मैं थोड़ा ड्रॉ कर लेता हूँ ठीक है क्या क्या कैसे कैसे था तो ठीक है यह अपना था fixed support है यह था अपना fixed support इधर ठीक है यह था आपना roller support इधर ठीक है यह था मेरा point load जो की था 40 kN का ओके और यह जो था यहाँ पर uniformly distributed load था 20 kN per m2 यह था मेरा i यह था मेरा 2i इधर 6 मीटर की लेंग थी यह पूरा 4 मीटर की लेंग थी यह ए बी-सी तो अभी मैं यहाँ पर निकाल लेंगे जा रहा हूं तो मेरा रा की रियक्शन किते थी रा की रेक्शन 13.571 तो 13.571 यह मेरी positive reaction थी तुभी हम तो अभी हम शेर्पोस निकालेंगे तो शेर्ड देखो हो मेरा रा की रियक्शन हमारे किते थी 13.572 तो यह 13.572 मेरा यहाँ तक आया ठीक है अभी वह 13.572 मेरा इस लोट टक आएगा ठीक है अभी मेरा rb की reaction कित्य थी 26.492 थी ठीक है तो इस 13 को यह 40 है तो 40-13.571 करेंगे तो यह मेरा आएगा नीचे यहां तक यहां तक और यह मेरा continue जाएगा यहां तक नाओ अभी उसके बाद rb2 के उपर rb2 जो था उसकी reaction आयती मेरी 54 ठीक है तो यह आएगा मेरा यहां तक 54 ओकि यहां से लेके 20 पॉंट तक खतम होगा फिर यहां से यहां से लेके इत्ता है मेरा 54 ओके देखों वहाप यहां पर bending moment है तो यहां पर मेरा c का मैं देखूंगा rc की reaction कित्या थी मेरी 65 तो यह मेरा 65 यहां पर 65 यहां पर आएगा और bending moment होने के वाज़े से ठीक है मतलब यूडियल होने के वाज़े से मैं इन दोनों को sorry कि यूडियल होने के वाज़े से मैं इन दोनों को point of control फिक्चर क्रियाइट करूंगा यहां ठीक है मतलब यह क्या हुआ फिर से एक बार में दिखा देता हो देखो सबसे पहले यह तो मेरी वैल्यूइटि आई थी आरे की वैलूइटी 13.571 जो कि मेरा positive था फिर यहां तक आ 429 जो कि negative बाद में यह मेरा यहां तक खत्म हो गया फिर यहां से मेरा उपर गया जो कि मेरी आर्वी की reaction थी 54.54.286 जो कि यह रहेगी positive बाद में मेरा RC की reaction किते थी 65.714 ठीक है यह होगी मेरी negative तो मैंने इन दोनों point को यह क्या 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 पर uniformly distributed लोड आया तो यह होगी आपक बेंडिंग मोमें जो diagram है उसको दूसरे slide पर निकाल दूसरे इस पर निकालेंगे तो यह जो है ओके तो बेंडिंग मोमेंट diagram निकालने के लिए सबसे पहले तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा देखो यहां पर मैं पहले नाम लिख देता हूं ठीक है यह मेरा a support था यह मेरा b support था यह मेरा c support था ओके ठीक है तो देखो दोस्तों कैसा है इस पॉइंट पर यहां पर कैसा है आपका जो भी वेंडिंग मोमेंट आईगा ओओ ट्रेंडल सेपने यह सेंटर में लोड लगा और यहां पर यहां पर अगया पर प्राबूलिक शेप आएगा क्योंकि इनिफॉम्ले डिस्टूम् यह आएगा अपना 37.143 ओके यह है अमारा 37.143 और यह 70.420 ने बट उसके पहले मुझे नॉर्मल बेंडिंग मोमेंट निकालने पड़ेंगे ठीक है मतलब यह आएगा जो अपना 40 का था ठीक है वो मुझे निकालने पड़ेंगा वह आता है कि वाइगे निफॉर इस तरीके से तक यहां पर यह मेरा बन जाएगा इस तरीके से तो यहां पर यह मेरा बन जाएगा ट्रैंगल तो इसके बाद मेरा अभी जो यूनिफॉर्म डिस्टूइट लोड़े यूद्यल है इसका मैं निकालूंगा तो उसका मुझे जो सिंपल बेंडिंग मुमेंट मिलता है वो सिंपल बेंडिंग मुमेंट जो मेरा आ रहा है वो आ रहा है मेरा 90 ओके सुरी जो आ रहा है वो नाइटी आ रहा है तो इसलिए मुझे पर लेना अप्रेगा तो अच्छी के छोड़ो इसको पेंजी ट्रॉट लेता है कि अधि ट्रॉइंग थोड़ी है कच्छी तो आप थोड़ा हैंडल कर लीजेगा तो यह आया मेरा सिंपल वेंडिंग मुमेंट 40 यह है मेरा सिंपल वेंडिंग मुमेंट 90 ओके ना अभी हम प्लॉट करेंगे मुमेंट अभी हमारा किता था 11.424 तो 11.424 यह यहां पे आड़ हो गया बाद में मेरा मुमेंट किता था 37.142 तो यह यहां पे आड़ हो गया और मेरा मुमेंट किता था 71 तो यह मेरा यहां पर लिख दता हूं 11.428 यह था मेरा 37.143 ओके और यह था मेरा 71.429 अभी हम इसको क्या करेंगे करेंगे जॉइंट करेंगे तो यह हो जाएंगा पहला इधर जॉइंट उके मेरेड कلर से देता हूं उके उसके बाद यहां से जॉइन्ट हो गया और फॉर है इसका मेरा इसका हो गया इसका मिनिंग यह है कि यह जो आपका area है यह उकपर का जो area है जिस एन ये area ठीक है ये दोनो एरिया क्या है आपका positive bending movement positive bending movement ओके और ये जो नीचे का area है ठीक है ये वाला area पॉस है ओके ये वाला जो area है जो green G mil signal मेंद में दिखा रहा हूँ वह आपका निएट्व बेंडिंग मुमें ओके इस व्डिया जो यहाप यहाप है ठीक है नो नॉद्टिव नॉ पॉजिटिड रगाए लिग नॉद्सटिव नॉद्स रागाए ठीक है तो दोस्तों आपको अच्छा लगाए प्लीज मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ओके ऑर प्लीज लाइक इन चैर रागाए और उन एड़ भाई